बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। लहसुन छीलना हमेशा से बहुत ही मुश्किल काम रहा है और अगर वो देसी लहसुन हो तो और भी छीलना मुश्किल होता है। तो आज मैं आपके साथ एक ऐसी अपनी ट्रिक शेयर कर रही हूँ जिससे आप लहसुन को बहुत ही आसानी से छील लेंगी और आप उसको ज़्यादा क्वांटिटी में छील के फ्रीज़ भी कर सकती हैं। तो रेसिपी को स्टार्ट करने से पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा तो ज़रूर कर लें। तो यहाँ पे लहसुन मैंने ले लिया है और मुझे उम्मीद है कि इससे आसान ट्रिक आपके पास पहले कभी नहीं होगी। तो मेरी इस वीडियो को मुकम्मल देखिएगा ताकि आप जान सकें कि हम लहसुन को कैसे छीलेंगे। तो यहाँ पे मैं लहसुन के ए, कुछ ले लिए हैं पीसेस, देसी लहसुन है ये। और इसका करना हमने क्या है कि हमने इसकी ये जो कलियाँ हैं इनको कर लेना है अलग इस तरह। तो पहले मैं ये कर लेती हूँ, एक एक कली को हमने इस तरह खोल लेना है। तो ये देखें इस तरह जो थोड़े से एक्स्ट्रा छिलके निकलेंगे उनको हमने निकाल देना है और सारी पोथियों को इसी तरह हमने अलग अलग कर लेना है। ये देखें, बाकी का करके फिर मैं आपको बताती हूँ अगला स्टेप हमने क्या करना है। एक्स्ट्रा जो छिलके थे उनको मैं निकाल रही हूँ। तो यहाँ पे सारे लहसुन की इसी तरह मैं कलियाँ निकाल लूँगी। और इस तरीके को जानने के लिए वीडियो को मुकम्मल देखिएगा और आप घर में बआसानी इस लहसुन को छील सकेंगी और इसको स्टोर भी कर सकेंगी। यहाँ पे मैंने सारे देखे इस तरह पोथियों को अलग कर लिया है और अब हम इसको शामिल करेंगे एक चॉपर में। अगर आपके पास चॉपर ना हो तो जो मिल्क शेक वाला जग होता है आप उसके अंदर भी इसको कर सकती हैं। तो यहाँ इसको शामिल करने के बाद इसको हमने चलाना है सिर्फ हाफ मिनट के लिए या एक मिनट के लिए। और ये छिलके देखें लहसुन पे से उतरने शुरू हो गए हैं और इसको ये देखें इस तरह हल्के हाथ से आप मसलेंगे तो ये सारा लहसुन इस तरह निकल आएगा, छिलके अलग हो जाएंगे और लहसुन हमारा अलग हो जाएगा। तो आप इसको वॉश करें, ड्राई करें और फिर आप इसको फ्रीज़ कर लें या आपने इसकी पेस्ट बनानी है तो अदरक शामिल करके इसकी पेस्ट तैयार कर लें। तो ये आसान सी ट्रिक आपको अच्छी लगी होगी। मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा कि आपको मेरी ये लहसुन छीलने की ट्रिक कैसी लगी। दुआओं में याद रखिएगा, अपना बहुत ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज़।